आज हम आलू और methi ka paratha बनाकर तैयार करेंगे। इसे बिना भरे आसान तरीके से बनाएंगे। इसके लिए हमने यहाँ पर मेथी को पहले अच्छे से धोया, सुखाया और उसके बाद बारीक काट लिया है। एक कढ़ाई में एक चम्मच घी डालेंगे, मेथी डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पर मेथी को लगभग दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे। मेथी भून गई है, गैस की फ्लेम बंद कर देंगे। अब हमने यहाँ 2 कप गेहूं का आटा लिया है, इसमें दो बड़े चम्मच बेसन डालेंगे। दो मीडियम साइज के उबले हुए आलू लिए हैं। आलू को उबाल कर ठंडा करके इस्तेमाल कीजिए और इसे कद्दूकस करके डाल देंगे। अब हमने यहाँ दो हरी मिर्च को बारीक काट कर लिया है। एक इंच अदरक के टुकड़े को कद्दूकस करके लिया है। अब हम इसमें भुनी हुई मेथी डाल देंगे, साथ ही मसाले डाल देंगे। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक, आधा छोटा चम्मच अजवाइन को हाथों से क्रश करके डालिए, एक चौथाई छोटा चम्मच गरम मसाला, आधा छोटा चम्मच दरदरी पिसी हुई सौंफ डाल दीजिए। सारे मसालों को पहले अच्छे से मिक्स कीजिएगा, इस तरह से रब करते हुए। सारे मसाले, मेथी, आलू अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर सेमी सॉफ्ट आटा लगाएंगे, ना तो बहुत ज़्यादा टाइट और ना बहुत ज़्यादा लूज़। आटा लगकर तैयार है, इसे 10 मिनट के लिए रख देंगे। आटे को रखे हुए 10 मिनट हो गए हैं। आटे को फिर से थोड़ा सा गूंथ कर चिकना बना लीजिए। अब आटे में से लोइयां तोड़ लीजिए, जितना मोटा पतला आप पराठा बनाना चाहते हैं। अब हम इस पर सूखा गेहूं का आटा लगा देंगे और इसे पूरी रोटी की तरह से बेल लेंगे। जब इसे पूरा बेल लेंगे तब बीच में घी या तेल जो भी आपको पसंद हो वो लगा दीजिए। और अब हम दोनों साइड से इसे इस तरह से मोड़ देंगे। उसके बाद फिर से हम घी या तेल लगाएंगे और फिर से दोनों साइड से इसे मोड़ लेंगे। ये देखिए इस तरह से। तो इस तरह से हमारा चौकोर पराठा बनाकर हम तैयार कर लेंगे। आप चाहें तो इसके गोल या तिकोने पराठे भी बना सकते हैं। फिर से हम सूखा आटा लगाएंगे और शेप को ध्यान में रखते हुए इसे चौकोर बेल लीजिए। पराठा हमने बेल कर तैयार कर लिया है। अब हम पराठे को गरम तवे पर डाल देंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम पर रखेंगे ताकि पराठा अच्छे से सिकेगा। और अब हम दोनों साइड से घी या तेल लगाते हुए कलछी से दबाते हुए पराठे को क्रिस्पी होने तक सेक लेंगे। मेथी आलू का पराठा बनकर तैयार है, जिसे आप अचार या किसी भी तरह की चटनी के साथ इंजॉय कर सकते हो। रेसिपी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।